हेलो दोस्तों, Value Index और Value Stocks के बारे में वीडियो में बात करेंगे। Nifty के अंदर एक index है जो 20 स्टॉक का index है और उसमें Value Stocks चुने जाते हैं, उसके बारे में हम बात करेंगे वीडियो में डिटेल में और क्या नए चेंजेस हो रहे हैं उसको भी जानेंगे। अब उस index का प्राइस अर्निंग रेशियो है 19.57, Nifty का कुछ 22.5 है। अगर आप नवंबर का लेटेस्ट डेटा देखें तो ये Nifty के कंपैरिजन में प्राइस अर्निंग में सस्ता है, लेकिन price to book value index है, लेकिन फिर भी प्राइस टू बुक थोड़ा Nifty से भी ज्यादा है। Value Stocks हैं यहाँ पर तो उनका डिविडेंड भी देने का रहता है, तो डिविडेंड यील्ड भी इसका Nifty का डबल है। Nifty का कुछ 1.3% के आसपास है, इसका 2.7% डिविडेंड यील्ड है। अब इस index के अंदर कैसा परफॉर्मेंस रहा है अब जब Nifty के साथ कंपेयर कर रहे हैं उसके बारे में हम बात करेंगे। तो मैं लॉन्ग टर्म का मैं अगर डेटा लूं जो टोटल रिटर्न index कहा जाता है, जहां पर डिविडेंड भी इंक्लूड किया जाता है, तो Nifty का रिटर्न है 14.32% और इस index का 18.06% रिटर्न है। अगर वन ईयर, क्योंकि लगभग एक साल होने ही आया है, अगर पिछले साल दिसंबर से इस साल नवंबर तक का एक साल का डेटा लेंगे तो Nifty लगभग 12% ऊपर है और ये index भी लगभग 12%। इनफैक्ट थोड़े पॉइंट्स में ये index का परफॉर्मेंस अच्छा आपको देखने को मिल सकता है। अगर सिर्फ 2022 के जो 11 महीने हुए हैं तो Nifty 9.5% का रिटर्न है और इस index का 5.14% का रिटर्न है। तो लॉन्ग टर्म में इस index ने Nifty को बीट किया हुआ है। लेकिन क्या ये index वोलाटाइल है Nifty के कंपैरिजन में? तो वो चीज हमको स्टैंडर्ड डेविएशन से पता चलती है। तो 19.4% जो है स्टैंडर्ड डेविएशन है, तो जितना कम हो उतना अच्छा। तो देखिए इसका स्टैंडर्ड डेविएशन है 17.93%, मतलब ये index आप ऐसा मान सकते हो रिस्क कम ले रहा है, कम वोलाटाइल है और जो रिटर्न जो है लॉन्ग टर्म में Nifty से ज्यादा दे रहा है। तो कौन से स्टॉक्स हैं, टोटल 20 स्टॉक की लिस्ट हम वीडियो में लाए हुए हैं। तो पहला नाम है यहां पर इन्फोसिस टीसीएस। देखिए आईटी कंपनीज के लिए 2022 अच्छा नहीं रहा है, उसके बावजूद भी इस index ने एक डिसेंट परफॉर्मेंस दिया है। अगर आईटी कंपनियां 2023 या 24 में अगर कमबैक करती है तो ये index और अच्छा कर सकता है, बट अगेन कैसा परफॉर्म रहता है हमको बाद में ही पता चलेगा। आईटीसी के लिए 2022 बहुत ही अच्छा साल रहा है, जिसकी वजह से वो चला है, तो ये index का भी अच्छा परफॉर्मेंस हुआ ही होगा, 12% से ऊपर का वेटेज है। फिर लार्सन एंड टूब्रो है, लार्सन एंड टूब्रो का 10% वेटेज है, लेकिन मैं आपको बताऊंगा लार्सन टूब्रो को अभी आप काट दीजिए, ठीक है। क्यों काट दीजिए मैं थोड़ी देर में आपको मैं बताता हूं। तो उसको अभी index में फिलहाल कंपेयर अगली, अगली बार से हम नहीं करेंगे, क्यों है मैं आपको बताऊंगा। फिर हिंदुस्तान यूनिलीवर है, फिर आईटी में एचसीएल टेक है, फिर पीएसयू कंपनीज है, एनटीपीसी पावर ग्रिड, उनका भी एक अच्छा खासा वेटेज है 6% से ऊपर का, जो Value stocks में nifty उनको मानते हैं। फिर जेएसडब्ल्यू स्टील है और टेक महिंद्रा है। तो IT नाम, पीएसयू नाम, फिर एफएमसीजी कंपनियाँ, मैक्सिमम वही हमको यहाँ पर इस Value Index में हमको देखने को मिल रहे हैं। लेकिन 10 नाम हुए, बाकी और 10 नाम है वो मैं आपको बताता हूँ। तो टोटल 20 नाम है यहाँ पर। दूसरे जो नाम है जैसे बजाज ऑटो, भारत पेट्रोलियम बहुत अच्छा नहीं रहा, लेकिन वेटेज कम था उनका, तो भारत पेट्रोलियम फिर बहुत नेगेटिव इंपैक्ट नहीं किया होगा उसने। फिर ब्रिटानिया भी है, कोल इंडिया, इन लोग का वेटेज कम रहेगा, आप देख सकते हैं two point seven eight percent से कम का वेटेज रहेगा उनका। फिर ग्रासिम, एचसीएल का नाम आ गया, फिर Hero Motors, Hindalco, HUL, ITC, Infosys, JSW, Larsen and Toubro, ये सब तो आ गए। एनटीपीसी, ओएनजीसी भी इस index का पार्ट है। फिर टीसीएस है, टीसीएस तो लॉन्ग नंबर टू में ही है। फिर you take Mahindra, UPL, Wipro, तो ये सब index मानता है अपने जो 50 स्टॉक में से कि ये 20 स्टॉक जो है Value stock यहाँ पर index मानता है। तो ये index के बारे में जल्दी बता दूँ। सबसे पहली बात, Value stocks की डेफिनेशन एक्चुअली कुछ है नहीं। जैसे लार्ज कैप की डेफिनेशन है top 100 companies market cap के हिसाब से एमफी जो पब्लिश करती है। तो वैल्यू में आपकी डेफिनेशन या मेरी डेफिनेशन सब अलग हो सकती है, इसलिए बहुत सारे वैल्यू म्यूचुअल फंड्स भी हैं, तो सब फंड मैनेजर की अपनी अपनी डेफिनेशन है। तो nifty की क्या डेफिनेशन है कि ROCE, price earning, price to book और डिविडेंड यील्ड पर उनका फोकस रहेगा और उन्होंने एक वेटेज दिया है। आरओसीई जो है 0.4, आरओसीई मैं लिख देता हूं, आरओसीई 0.4% मतलब 40% का वेटेज, फिर पी 0.3 30%, फिर 20% प्राइस टू अर्निंग और डिविडेंड यील्ड 10% का वेटेज। तो उसके हिसाब से उन्होंने वेट असाइन किया है और उसके हिसाब से जो भी अपने जो स्टॉक्स हैं उस हिसाब से उन्होंने चूज किए हैं। क्यों मैं कहता कह रहा था कि, कि लार्सन एंड टूब्रो पर अभी ध्यान मत दीजिए क्योंकि वो अब एक्सक्लूड होने वाला है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि लार्सन एंड टूब्रो अच्छा है या खराब है, बस nifty को लगता है कि अब वो Value stock नहीं है। अगेन वैल्यू की कोई डेफिनेशन नहीं है, किसी को वैल्यू लग भी सकता है, किसी को वैल्यू नहीं भी लग सकता है, बट nifty को नहीं लग रहा है जो index जो है कि लार्सन एंड टूब्रो एक Value stock है। अभी भी वो nifty का पार्ट है, बड़ा पार्ट है, लेकिन इस index से वो बाहर निकल रहा है। और कौन एंट्री कर रहा है? टाटा स्टील यहाँ पर एंट्री कर रहा है। Tata steel again steel companies के लिए 2022 बहुत ही टफ साल रहा है, हमने देखा है सिग्निफिकेंट करेक्शन, फिर गवर्नमेंट के तरफ से जो एक्सपोर्ट ड्यूटी लगी थी उसके कारण से उनको नेगेटिव इंपैक्ट पड़ा है। तो अब index को लगता है कि 2023 जो है टाटा स्टील को इंक्लूड करने से एक अच्छा हो सकता है। तो एक index है, इसके अलावा भी बहुत सारे स्ट्रेटेजी index यहाँ पर होते हैं, उन सब के बारे में मैं आपको बताता रहूंगा अर्ली फाइनेंशियल AZadi में। धन्यवाद आपके टाइम के लिए। Thank you.